Hello friends, welcome back to drama explained in Hindi. आज हम डिस्कस करेंगे आपके favourite शो Vincenzo का episode 11। अगर आपको हमारा शो अच्छा लगता है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ताकि हमें पता चले और हम नेक्स्ट एपिसोड डालने के लिए मोटिवेटेड रहें। चाइंग दौड़ते हुए आती है और Vincenzo के गले लगकर रोने लगती है और कहती है कि मैं कितना डर गई थी, तुम फ़ोन क्यों नहीं उठा रहे थे, फ़ोन होता किस लिए है? Vincenzo कहता है मैं तुम्हें खतरे में नहीं डालना चाहता था, सॉरी। चाइंग कहती है कि हम पार्टनर हैं, सब कुछ शेयर करते हैं, खतरा भी बांटेंगे। वो कहता है मुझे पता चल गया कि बाबल का असली बॉस कौन है। वो पीछे खड़े लोगों की तरफ देखता है। चाइंग पूछती है कौन है असली बॉस? Vincenzo को वो इंटरोगेशन याद आता है जो उसने थोड़ी देर पहले उन किलर्स का किया था, जिसमें उन्होंने बताया था कि बाबेल के चेयरमैन हांसो का भाई जांग हांसो ही बाबेल का असली बॉस है। चाइंग कहती है हमें तो लगा था कि वो अमेरिका में शांति से जी रहा है। Vincenzo कहता है नहीं, वो ही इन सब चीज़ों के पीछे है। फिर वो उस किलर का फ़ोन दिखाता है और उससे फ़ोन मिलाता है। जुर्मू की पॉकेट में रखा हुआ फ़ोन बजने लगता है। Vincenzo फ़ोन करते वक्त उसके पास पहुंच जाता है। उसके पूछने पर वो दूसरा फ़ोन निकाल के दिखाता है कि मेरा फ़ोन तो नहीं बज रहा। इतने में Vincenzo का आदमी वहाँ पहुँचते हैं और वो वही लोग होते हैं जिन्हें मुंगी ने उसे मारने के लिए भेजा था। अब वो Vincenzo के लिए काम कर रहे थे। वो उन्हें किलर्स को वहाँ से ले जाने के लिए बोलता है। चाइंग कहती है तुम इन्हें साथ क्यों नहीं लाए, मैंने इन्हें तुम पर नजर रखने को बोला था। वो जुनमू को शुक्रिया बोलकर जाने को कहती है। जुनमू मना कर देता है कि मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। Vincenzo उसे कहता है कि आज की बात अलग है, पर आगे से हमारे काम के बीच में मत आना। वो उनकी बात मानकर चला जाता है। मिस्टर ली और मिस्टर नाम वहाँ सफाई करने आ जाते हैं। चाइंग उन्हें बिल्डिंग के लोगों को कुछ भी बताने से मना कर देती है। जुनू रास्ते में रुककर उस फोन को गुस्से में तोड़ देता है और कहता है आज तो बच गए, पर उन तीन लोगों को अकेले एक साथ कैसे हरा दिया उसने। उधर Vincenzo, चायांग और उसके लोग उन लोगों को गाड़ी में टॉर्चर कर रहे होते हैं। चायांग कहती है वाह, ऐसे सीन तो फिल्मों में ही होते हैं, क्या तुम इन्हें सचमुच मार दोगे? Vincenzo कहता है मैं पहली बार ट्राई कर रहा हूँ, लगता है जल्दी मर जाएंगे। पूछते हैं वो तुम ही थे ना जिन्होंने रिसर्चर्स को जलाकर मारा था? तो वो कुछ नहीं बोलते। चायांग के इशारे पर इनके लोग गाड़ी में धुआं डाल देते हैं। उसके बाद चायांग डॉक्टर गिल और उन चारों गवाहों की मर्डर के बारे में पूछती है। उन्हें मारने की बात भी मान लेते हैं। Vincenzo उनसे जांग हान सोक की लोकेशन के बारे में पूछते हैं। वो लोग कहते हैं कि वो हमेशा सारे काम फ़ोन पर आवाज़ बदल कर करवाता था, हमने उसे कभी नहीं देखा, कभी नहीं मिले उससे। चायांग उन्हें कहती है कि तुम जैसे लोगों को तो मार ही देना चाहिए और सज़ा तो तुम्हें हम ही देंगे। वो गाड़ी में धुआं करके वहाँ से Vincenzo के साथ चली जाती है। रास्ते में Vincenzo को मिस्टर चो का फ़ोन आता है। वो उसे जांग हान सोक के फ़ोन नंबर की लोकेशन पता करने के लिए कहता है। चांग परेशान होती है और Vincenzo के पूछने पर कहती है मुझे पता है कि लोग हमारे काम के हैं, पर उन्हें देखकर याद आता है कि इन्होंने म्यूंगी के कहने पर मेरे पापा को मारा था।
Vincenzo कहता है उन्होंने तुम्हारे डैड की जान ली और तुम कुछ नहीं कर पाई, पर जब उन्हें पकड़ा था तो मैंने तुम्हें कहा था कि जंग में दुश्मन के शिकारी कुत्तों को हथियार बनाना ही सबसे ज़्यादा काम आता है। जब ये हमारे किसी काम के नहीं रहेंगे ना तो मैं खुद तुम्हारी मदद करूंगा उन्हें शेर के पिंजरे में डालने में, थोड़ा रुको। चैंग पूछती है तुमने इस तरह लड़ना कहाँ से सीखा? Vincenzo कहता है मैंने बचपन में एक GIS के मेंबर से मार्शल आर्ट्स की ट्रेनिंग ली थी। चैंग GIS का मतलब पूछती है तो बताता है इटालियन स्पेशल फोर्सेस। चैंग बोलती है तभी इतने कूल लगते हो मारते हुए। Vincenzo कहता है मैंने बहुत मेहनत की थी ट्रेनिंग करने में, क्योंकि वही एक रास्ता था कि कमज़ोर एशियन बच्चा अपने आप को उन बड़े रंग और जाति भेद करने वाले गोरे लोगों के बीच बचा सके। वो पूछती है उन 3 किलर्स का तुम क्या करोगे? Vincenzo कहता है मैं उन पर रहम करूंगा क्योंकि उन्हें इस्तेमाल तो करना नहीं है, उन्हें कम दर्द का सजा मिलेगी, यही मेरी दया है। उधर दिखाते हैं कि Vincenzo के लोग उनको गाड़ी में बंद करके पानी में धकेल देते हैं। बिल्डिंग के लोग सेलिब्रेट कर रहे होते हैं और मिस्टर नाम को बताते हैं कि कैसे लॉन्ड्री वाले मिस्टर ताक ने कैंची से उन गुंडों को मार के भगाया। मिस्टर पार्क कहते हैं तुम्हें पता है कितने खतरनाक लोगों से पंगा लिया है तुमने? वो कहते हैं इसका मतलब लड़ने में अपनी बिल्डिंग में मिस्टर ताक नंबर 1 पर हैं और Vincenzo नंबर 2 पर। मिस्टर एन कहते हैं नहीं नहीं, Vincenzo की तो अलग बात है। उधर चायोंग और Vincenzo बैठकर पी रहे होते हैं। वो कहती है कि कितना अजीब बात है, कुछ देर पहले मैंने वो किया जो कभी सोचा नहीं था, पर देखो कितने आराम से पी रही हूँ। Vincenzo कहता है आपको माफिया में होना चाहिए था। वो कहती है चलो तो फिर 2 बजे तक पियेंगे, फिर सो जाएंगे। 3 बज जाते हैं, चायंग जाने लगती है। Vincenzo उसे रोकता है कि इतना सारा खाना बचा हुआ है, 4 बजे तक बैठते हैं। चायंग मान जाती है। वो Vincenzo को सॉरी बोलती है कि मैंने अंडरपास में बिना पूछे तुम्हें हक कर लिया था और तुम घबरा गए थे। Vincenzo कहता है कोई बात नहीं, तुम्हें मेरी फिक्र हो रही थी। चायंग कहती है पर तुम्हें हक करने के बाद कुछ अजीब सा हो गया था, मेरा दिल सुपर स्पीड से दौड़ रहा था, मुझे समझ नहीं आया मेरा दिल तुम्हें खतरे में देखकर ऐसा कर रहा था या मेरे मन में तुम्हें लेकर कोई फीलिंग्स है। टेस्ट करना पड़ेगा, चलो खड़े हो जाओ। Vincenzo कहता है क्यों? मैं 10 सेकंड के लिए हक करूंगी, ये टेस्ट करने के लिए कि मेरे मन में तुम्हें लेकर कोई फीलिंग्स हैं या नहीं। Vincenzo हंसने लगता है पर मान जाता है। चायंग उसे दौड़कर हक करती है। चायंग को तो कुछ फील नहीं होता पर Vincenzo ज़रूर सोच में पड़ जाता है और बेचैन हो जाता है। Vincenzo उसे अवॉइड करने की कोशिश करता है। चायंग कहती है मैं गलत थी, तुम्हें खतरे में देखकर ऐसा हुआ था। उधर हॉस्पिटल में ओग्योंग जाक उनसे कुछ बुन रही होती है। Vincenzo उनसे मिलने जाता है। वो उनसे उनकी तबीयत, दवाइयाँ और खाने के बारे में पूछता है। वो कहती है कि हाँ सब कर रही हूँ, वरना आप फिर से डांटोगे। Vincenzo कहता है आपके डॉक्टर ने बताया कि आपने 28 साल पहले लंग कैंसर को हराया था। वो कहती है हाँ। Vincenzo कहता है तब तो आपका कोई परिवार होगा। वो कहती है एक बेटा था, पर मैं मरने वाली थी तो मुझे उसकी खुशी के लिए उसे दूर भेजना पड़ा ताकि वो खुशी खुशी बड़ा हो। वो कहती है अपनी माँ के बिना कैसी खुशी। तो ओग्योंग जा सोच में पड़ जाते हैं और उदास हो जाती है। Vincenzo कहता है चायंग ने मुझे बताया था कि आपने अपनी बीमारी और सज़ा अपने बेटे को छोड़ने के पछतावे में कबूल की। मुझे यकीन है आपका बेटा जहाँ होगा अच्छा होगा।
तो आप हिम्मत मत हारो और ठीक हो जाओ, ठीक है। वो रोने लगती है और कहती है मैं कोशिश करूंगी। म्यूंगी, जुनवू और मिस्टर हान प्लान बना रहे होते हैं कि जुनवू की पहचान कैसे छुपाएं। जुनवू कहता है परेशान होने की जरूरत नहीं है, उन तीनों किलर्स को मेरे बारे में कुछ नहीं पता था। मिस्टर हान डरे हुए होते हैं और बोलते हैं फिर तो वो मेरे और म्यूंगी के पीछे आएंगे आपके बारे में पता करने के लिए। जुनवू उन्हें और डरा देता है। म्यूंगी कहती है Vincenzo को हमें सजा के अपने पास तो रखना नहीं है, तो हम उसे दूसरे तरीके से भी तो रास्ते से हटा सकते हैं। जुनवू कहता है वो कैसे? म्यूंगी कहती है आसान रास्ते से जाते हैं ना, Vincenzo माफिया ऐसे है, ये तो हमें पता ही है। उधर बिल्डिंग में मिस्टर ताक Vincenzo के सामने कैंची घुमाकर एटीट्यूड दे रहे होते हैं, वो उन्हें इग्नोर करके चला जाता है। मिस्टर चो Vincenzo को फ़ोन करके चांग हान सोक के फ़ोन नंबर के बारे में बताते हैं। चैंग कहती है तो किलर्स और उनके फ़ोन डिटेल्स की इन्फॉर्मेशन सारे फ़ोन टावर्स से उड़ा दी गई है। Vincenzo चांग को बताता है कि जब वो वहाँ पहुँचे तो वो लोग सारे रिकॉर्ड्स उड़ा रहे थे, पर किस्मत से हमें उस फ़ोन की आखिरी लोकेशन मिल गई। लोकेशन से पता चलता है कि जांग हान सोक उस समय वहीं अंडरपास के करीब था, पर सामने नहीं आया। मिस्टर आन कहते हैं पर जब ये आखिरी सबूत था तो हम उस तक कैसे पहुंचेंगे? तो इतने में मिस्टर आन उनके लिए खाना लेकर आते हैं और वहाँ ताक झाँक करने लगते हैं। Vincenzo ये देख लेता है और पेपर्स छुपाने लगता है, उन्हें वहाँ से भगा देता है। तो कहते हैं इस वक्त हम कुछ नहीं कर सकते। मिस्टर नाम कहते हैं ये काम इंटेलिजेंस एजेंसी के लिए बहुत आसान है। उधर नान्यक टेम्पल में एडमिनिस्ट्रेशन के लोग आते हैं और बताते हैं किसी ने शिकायत दर्ज कराई है कि आप लोगों से बड़ा चंदा लेते हैं पर उनको वादा किया गया पूजा पाठ नहीं करते, इसलिए हम छानबीन करने आए हैं। मिस्टर चो जिन्होंने शिकायत की थी वो छुपकर सब देख रहे होते हैं। चाहे कहती है अब तो एक ही तरीका है, हमें उसांग के चेयरमैन हांसो पर प्रेशर डालना पड़ेगा, पर वो मुंह नहीं खोलेंगे। संजू कहते हैं एक ऐसा आदमी जिसने जांग हानसुक को देखा हो, पर यह भी तो आसान नहीं है। इतने में मिस सो उन्हें प्लाजा के टेनेंट्स के साथ खाना खाने और गेम खेलने के लिए बुलाने आती है। मिस सो और चायंग Vincenzo को जबरदस्ती खेलने ले जाते हैं। तो खेल रहे होते हैं। इतने में आमदोंग प्रोसिक्यूशन के ऑफिस के कुछ ऑफिसर्स Vincenzo को कत्ल की कोशिश और भड़काने के जुर्म में गिरफ्तार करने आते हैं। वो सबके सामने बता देते हैं कि आपका ताल्लुक इटालियन माफिया से है और आप उनके सलाहकार हो, तो वो उसे गिरफ्तार करके ले जाते हैं। Vincenzo चायंग को अपनी वकील के तौर पर ले जाता है। जुनमू हांसो को बताता है कि मेरा फ़ोन मेरी जेब में वाइब्रेट कर रहा था और मुझे लग रहा था जैसे कोई हॉरर फिल्म चल रही हो। हांसो कहता है बाल बाल बच गए। वो आगे पूछता है कि क्या आप मुझे बाबेल फार्मास्यूटिकल्स चलाने लायक समझते हो? जुनमू कहते हैं मेरी अकल के बिना कंपनी चलाओगे? हांसो कहता है नहीं, पर मैंने आपसे काफ़ी कुछ सीख लिया है। जुनमू को ये बात बहुत बुरी लग जाती है। वो खाने की टेबल गिरा देता है और आगे हांसो को डराता है कि दोबारा ऐसे करने की कोशिश की तो जान से मार दूंगा। टेनेंट्स आपस में डिस्कस कर रहे होते हैं कि हमें नहीं पता था कि Vincenzo माफिया का बंदा है। फिर वो लोग सोचते हैं कि सोना ढूंढने में Vincenzo की मदद लें, माफिया के लोग इसमें एक्सपर्ट होते हैं। कोरियन इंटेलिजेंस एजेंसी के डायरेक्टर मिस्टर एन से पूछते हैं कि उन्होंने Vincenzo को अरेस्ट क्यों किया। मिस्टर एन कहते हैं कि वुसांग और बाबेल ने मिलकर उन्हें उसे फंसाया। वो कहते हैं कि पर हमें Vincenzo को वहां से निकालकर अपनी कस्टडी में लेना होगा। डायरेक्टर मना कर देते हैं कि हमें इसमें नहीं पड़ना। मिस्टर एन उन्हें भड़काते हैं कि इंटरनेशनल क्राइम डिवीजन के हेड आप हैं, फिर भी उस नामदोंगू वालों ने आपसे पूछे और बताए बिना ये केस अपने हाथ में ले लिया। आपकी इज्जत और अथॉरिटी पर हमला है। हमें उसे उनके हाथों से छीन कर दिखाना है कि इंटरनेशनल क्राइम डिवीजन के बॉस आप हैं।
वो उन्हें चने के झाड़ पे चढ़ा देता है। डायरेक्टर मान जाते हैं और बोलते हैं उसे लेकर आओ, Vincenzo का केस अब हम ही देखेंगे। पूछताछ के दौरान ऑफिसर Vincenzo से कहते हैं कि तो आप कसानो फैमिली के सलाहकार हैं, आपको चाकू चलाना अच्छा आता है, मारा होगा। चैंग कहती है बिना किसी ठोस सबूत के गिरफ्तार करना कानून का उल्लंघन है। वो फोटो दिखाता है। चैंग कहती है फोटो सबूत नहीं है, आप इस बिना पर किसी पर इल्जाम नहीं लगा सकते। वो कहता है आजकल तुम लोगों ने मिलकर बहुत परेशान किया हुआ है, मैं तुम्हें डिपोर्ट कर दूंगा। Vincenzo कहता है वजह क्या बताओगे? जो चाहे वजह बता सकता हूँ। Vincenzo कहता है झूठे सबूत बनाकर तुम टेंशन मत लेना, मैं तुम्हें यहाँ से निकाल कर दम लूंगी। वो लोग उसे वहां से ले जा रहे होते हैं। इतने में पीछे से मिस्टर आन आवाज लगाते हैं और बोलते हैं रुक जाओ। बड़े ही स्टाइल के साथ एंट्री करते हैं। Vincenzo चायंग चौक जाता है। वो उन्हें बताता है कि वो इंटरनेशनल सिक्योरिटी से आए हैं और उनका नाम आन जी सोक है। मैं Vincenzo कसानो को अपनी कस्टडी में लेने आया हूँ, प्लीज हमारे साथ कोऑपरेट करो ताकि ब्यूरो इसके साथ पूछताछ कर सके और पूछताछ खुफिया तरीके से होगी, इसलिए सारे सबूत हमारे हवाले कर दो। वो उन्हें न्याय मंत्रालय का वारंट दिखाता है और चाबी मांगता है। सब लोग हैरान होकर देख रहे होते हैं। Vincenzo और चायंग एक दूसरे को इशारा करके हंसते हुए वहां से चले जाते हैं। हंसो, जुनवू, म्युंगी और मिस्टर हान आपस में बात कर रहे होते हैं कि Vincenzo की इंटेलिजेंस एजेंसी ने गिरफ्तार कर लिया। अब जुनवू को अपनी पहचान छुपाने पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि इंटेलिजेंस एजेंसी की नज़र इस केस पर पड़ गई है। उधर Vincenzo मिस्टर आन से कहते हैं कि आप प्लाजा में मेरी जासूसी कर रहे थे। मिस्टर आन उनसे माफी मांगते हुए कहता है कि वो मेरा मिशन था, पर मैं जानता हूँ आप सभी को चेयरमैन जांग हांसो की तलाश है। चैंग कहती है पर आपने उन्हें गिरफ्तार क्यों नहीं किया? मिस्टर आन कहते हैं अगर इन्होंने यहाँ कोई कानून तोड़ा होता तो जरूर करता, पर ये इंसान तो कमजोर लोगों और बुद्ध के लिए लड़ रहा था। चाइंग Vincenzo की तरफ देखकर टॉन्ट मारती है, अच्छा इस बारे में तो मैंने कभी सोचा ही नहीं। Vincenzo पूछता है आप मेरे साथ क्या करोगे? मिस्टर आन पूछते हैं तो आप वसांग और बाबेल के खिलाफ जंग जारी रखेंगे? तो इस जंग में मैं आपके साथ खड़ा हूँ, मैं अपने देश के भले और न्याय के लिए आपकी मदद करूंगा। Vincenzo कहता है पर माफिया और इंटेलिजेंस वालों की दोस्ती कैसे हो सकती है? मिस्टर एन कहते हैं कि मैं आपकी इज्जत करता हूँ क्योंकि आपको अपने पापों पर पछतावा है। Vincenzo और चायंग एक दूसरे की तरफ देखते हैं कि ये कब हुआ। Vincenzo चायंग को ना का इशारा करता है पर वो उसकी बात नहीं मानती और मिस्टर एन की मदद स्वीकार कर लेती है। Vincenzo चायंग को फिर रोकता है पर वो इग्नोर कर देती है। मिस्टर एन तीन शर्तें रखते हैं कि वो उसे अपने ग्रुप में शामिल करेंगे, दूसरा प्लाजा के टेनेंट्स को मिस्टर एन की असलियत नहीं बताएंगे और तीसरी शर्त, मैं आपको गले लगाना चाहता हूँ। Vincenzo घबरा जाता है। चायंग Vincenzo को कहते हैं कौन सी बड़ी बात है, एक जफ्फी तो देनी है। Vincenzo घबराते हुए हाथ आगे करता है कि हाथ मिलाता है। मिस्टर एन जबरदस्ती गोद में चढ़ जाते हैं। Vincenzo उन फोटोज को देखकर कहते हैं कि ये फोटो किसी वकील को तो नहीं मिल सकती, ये उस आदमी का काम है जिसे हांसोक ने इटली भेजा था। मिस्टर एन कहते हैं इसका मतलब वो जांग हांसोक से जरूर मिला होगा और उसका चेहरा देखा होगा। Vincenzo मिस्टर एन की मदद मांगता है उस आदमी को ढूंढने के लिए। Vincenzo इटली फोन करके उस आदमी की सीसीटीवी फुटेज मंगवाता है। वो दोनों वापस प्लाजा पहुंचते हैं। टेनेंट्स उनका स्वागत रेड कारपेट बिछाकर बैंड के साथ करते हैं। Vincenzo घबरा जाता है और चांग उसके मजे ले रही होती है। वो लोग Vincenzo को अपना हीरो मानते हैं और उसको कॉर्न सैलेड बुलाने लगते हैं। Vincenzo ने ठीक करता है कि ये कॉर्न सैलेड नहीं कॉन्सिलरी होता है, मतलब सलाहकार। मैं माफिया में नहीं हूँ, उनका सलाहकार हूँ। मिस्टर पार्क दूर खड़े अपने लोगों से बोलते हैं, अच्छा है इससे पंगा नहीं लिया, ये तो हमें जान से ही मार देता। Vincenzo चायांग और मिस्टर नाम इटली से आई वीडियो फुटेज देखते हैं। मिस्टर नाम पूछते हैं, क्या हम इससे पता लगा सकते हैं कि ये आदमी कौन है? Vincenzo चायांग की तरफ मुस्कुराकर इशारा करता है कि क्यों नहीं। लोग मिस्टर एन को ये काम सौंपते हैं। छोटा मोंग Vincenzo को बुलाने आता है। वो लोग उन्हें शिकायत की पोस्ट दिखाते हैं। चायांग कहती है, हम मानहानि का केस कर सकते हैं। Vincenzo पूछता है, अगर बेगुनाही साबित न कर पाए तो क्या होगा? मोंग कहते हैं कि वो लोग इस टेम्पल को बंद कर सकते हैं। मोंग Vincenzo को मुस्कुराकर देखते रहते हैं। Vincenzo सोच में पड़ जाता है। उधर हांसो अपनी गन से इशारा लगाने की प्रैक्टिस करता है। मिस्टर हान उसे परफेक्ट शॉट मारकर बताते हैं। हांसो मिस्टर हान से कहते हैं, मेरा भाई कभी मुझे बाबल चलाने नहीं देगा, वो Vincenzo का तो कुछ कर नहीं पाया। हांसो कहते हैं, अगर अंडरपास में पकड़ा जाता तो मारा भी जाता, अच्छा होता। मिस्टर हान उससे कहते हैं, क्या आप ऐसा सच में चाहते हैं? वो उसे कहता है कि फिक्र मत कीजिए, मैं आपकी मदद करूंगा कंपनी चलाने में। हांसो उससे पूछता है, क्या मैं ऐसा कर पाऊंगा? वो उसे चुपचाप प्लान बनाने की सलाह देता है। पियानो टीचर मिस चो को Vincenzo चुपके से मिलने जाते देखती है। Vincenzo उनसे पूछते हैं, नानक टेम्पल में जो हो रहा है क्या वो सब आप करा रहे हैं? मिस्टर चो कहते हैं, हाँ मैं गोल्ड जल्दी निकालना चाहता था, माफ़ कीजिए। Vincenzo उनसे कहता है, अगली बार ऐसा कुछ करने से पहले मुझसे बात करना मत भूलना। वो मिस्टर चो को धमकी देते हुए बोलता है कि आखिर हम दोस्त हैं, समझ गए ना? अब जो इल्ज़ाम लगाए हैं उन्हें वापस लो, उन मॉन्क्स को कोई तकलीफ नहीं होनी चाहिए। मिस सो उनकी बातें सुन लेती है, उनकी तरफ अजीब तरीके से देखती रहती है। ड्राई क्लीनर Vincenzo को अपने साथ ले जाते हैं और उसे बिल्डिंग के गोल्ड के बारे में बताते हैं। वो Vincenzo से कहते हैं, कहाँ है ये नहीं पता, एक महीने से हमने पूरी बिल्डिंग ढूंढ ली। Vincenzo पूछता है, आपको किसने बताया? वो लोग कहते हैं कि रोड के भिखारी ने बताया था। वो लोग Vincenzo को कहते हैं, अगर आप हमारी मदद करोगे तो हम आपको भी छोटा सा हिस्सा दे देंगे। Vincenzo को ये सुनकर गुस्सा आ जाता है। वो उनसे पूछता है कि सोना आपका कैसे है? तो उसके मालिक का होगा ना। वो लोग कहते हैं सोना तो उसी का होता है जो उसे ढूंढता है। लगते हैं। Vincenzo बाहर आकर गुस्सा उतारता है कि उनकी हिम्मत कैसे है मेरे सोने को अपना समझने की। उधर मिस्टर एन को उस आदमी का पता चल जाता है और वो इन्फॉर्मेशन लॉ फर्म में लिफाफे में डालकर फेंक कर चले जाते हैं। चायांग उस आदमी के बारे में पढ़कर बताती है। जुन वो चायांग को मिलने बुलाता है, मना कर देती है कि फिर बेवकूफ़ मत बनाओ। वो उसे बताता है बाबिल केमिकल्स विक्टिम्स को मुआवजा नहीं देंगे। चायांग ये सुनकर उससे मिलने चली जाती है। उस आदमी के घर जाकर उसे टॉर्चर करता है। वो पहले तो Vincenzo उससे नहीं डरता, पर Vincenzo उसके साथ शोले टाइप का सीन करता है जिसमें गन में सिर्फ एक गोली डालकर एक बार उसकी तरफ एक बार अपनी तरफ गन चलाकर दिखाता है। अब वो डर जाता है। Vincenzo कहता है दर्द की कोई सीमा नहीं होती पर डर की होती है। वो उसे बताता है वो सांग लॉ फर्म का लॉयर चांग जुनवू ही चांग हानसोक है। उधर चायांग जुनवू के साथ बैठी बातें कर रही होती है। वो उसे बाबिल केमिकल्स के पेपर दिखा रहा होता है। वो सोचता है अब तुम बताओ क्या प्लान है।
इतने में उसे Vincenzo का फोन आता है और कहता है कि सिर्फ सुनना, कुछ बोलना नहीं। जांग जुनवू ही जांग हानसुक है, आपका फेवरेट इंटर्न ही जांग हानसुक है। चाइंग की सस्पेंस भरी निगाहें दिखाते हैं। वो थोड़ा रुक कर पूछती है, अब तुम क्या करोगे, अपने प्लान पर टिके रहोगे ना? वो चाइंग से मिलकर खुश होता हुआ घर पहुंचता है। Vincenzo उसे पीछे से आवाज़ लगाता है और उसके घर में बड़े ही स्टाइल के साथ ऊपर से उतर कर आता है और उस पर गन तान देता है कि बैठो नीचे। जुनवू भोला बनकर पूछता है, क्या हो रहा है? Vincenzo कहता है, बहुत हो गया जांग हानसुक। जुनवू कहते हैं, अरे यार पकड़ा गया, तुम्हें कैसे पता चला? जो कहता है, आग लगने पर धुआं नहीं छुपा सकते। वो कहता है, मैंने तो पंखा बहुत तेज चलाया था, फिर भी धुआं रह गया। वो उसकी गन अपने सर पर रखकर कहता है, जल्दी मार मुझे। उसे गाली देकर माफिया कहता है। दोनों की आंखें गुस्से में लाल हो जाती हैं। इतने में गोली चलने की आवाज़ के साथ एपिसोड खत्म हो जाता है। तो आपको आज का एपिसोड कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट्स में, लाइक और सब्सक्राइब करके। तो हम वेट करेंगे आपके फीडबैक्स का नेक्स्ट एपिसोड के लिए। इंतज़ार कीजिए, जल्दी आएगा। Thank you.